नमस्कार बच्चों, today we are going to discuss class 10th English worksheet number 45। ये आपकी 16 ऑफ दिसंबर 2021 की वर्कशीट रहेगी। आज की इस वर्कशीट में हम अमांडा पोएम है उसको रीड करने वाले हैं, उसको समझने वाले हैं, उसको डिस्कस करने वाले हैं। ये जो अमांडा पोएम है इससे आप खुद को रिलेट कर पाओगे, आपको लगेगा कि आप सभी अमांडा हो। अमांडा पोएम की बेसिक थीम क्या है कि इसमें मेन जो करेक्टर है वो अमांडा है और अमांडा को उसके पेरेंट्स से काफ़ी ज़्यादा पॉइंट आउट करते हैं, काफ़ी ज़्यादा यूँ कह सकते हैं कि डांटते हैं, स्कोल्ड करते हैं। ये आप सभी के साथ होता है, हम सभी के साथ होता है, मेरे साथ भी हुआ है। पेरेंट्स को लगता है कि अभी से बच्चे को सिखाया जाए कि उसे क्या करना है और क्या नहीं करना। हमें लगता है कि हमें सिखाने की क्या ज़रूरत है, हमें पता है। हमें लगता है कि ये हमारा नेचुरल बिहेवियर है, हम जब बाहर या सिचुएशन आएगी तो हम उससे बेटर करेंगे। ओके, तो आमतौर पे कब कहा जाता है आपको, जब मॉर्निंग होती है तो मॉर्निंग से ही शुरुआत हो जाती है। जब आप थोड़ा सा लेट उठते हो तो मदर की तरफ से या फादर की तरफ से आवाज़ आती है कि आ, सूरज निकल गया है, अभी तक आप सोए हो, उठ जाओ। उसके बाद आपको डांटा जाता है। जब संडे वगैरह होता है तो आप थोड़े से लेज़ी फील करते हो नहाने में, तब आपको कह दिया जाता है कि मतलब नहा लो। उसके बाद चाहे खाने की बात हो तो आपका दो मिनट ख़त्म नहीं होता और पेरेंट्स आपको डांट देते हैं। आपका अपना जो सामान है, चाहे वो शूज़ हो चाहे वो बुक्स हो, वो ठीक से नहीं रखते तो उसके लिए डांट दिया जाता है। जब गेस्ट आते हैं आप ठीक से उनके पास बैठते नहीं हैं, उनका वेलकम नहीं करते, तब आपको डांट दिया जाता है। आपको डांट दिया जाता है जब आप मार्केट में उनके साथ निकलते हो, आप जल्दी से रोड क्रॉस करने की कोशिश करते हो तो आपके पेरेंट्स आपको डांट देते हैं कि ध्यान से देख करके चलो। आप जब कहीं और जा रहे होते हो, मार्केट में जा रहे होते हो, तो आपको इतने सारे इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं, रिपीटेड इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं कि आप इरिटेट फील करते हो। लेकिन आप जब इरिटेट फील करते हो तो और ज़्यादा आपको डांट मिलती है। तो ये सबके साथ होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि सोसाइटी के कुछ नॉर्मल कोड एंड कंडक्ट होते हैं, यानी सोसाइटी में एक्सपेक्ट किया जाता है कि एक बच्चा, एक मेच्योर पर्सन ऐसा बिहेव करे। और स्पेशली गर्ल्स के साथ होता है, गर्ल्स के साथ होता है कि आपको ऐसे चलना है, ऐसे ज़ोर से नहीं हंसना है, ये करना है, वो नहीं करना है। उनके लिए इंस्ट्रक्शंस थोड़े और भी ज़्यादा होते हैं। तो ये पेरेंट्स इसलिए करते हैं ताकि वो हमें इम्प्रूव कर पाए। लेकिन यहाँ पर दो चीज़ें आती है। कुछ पेरेंट्स होते हैं जो बच्चों के साथ उस लेवल पर जा कर के उनको ये समझाने की कोशिश करते हैं, वो एक एग्जाम्पल सेट करते हैं उनके सामने कि जैसे हम करें वैसे ही आप कीजिए। And generally we follow our parents, हम अपने पेरेंट्स को फॉलो करते हैं। लेकिन कुछ सीन में क्या होता है कि पेरेंट्स है वो अलग तरीके से हमसे समझाने की कोशिश करते हैं। इट मीन्स दैट वो हमें यूँ कह लीजिए कि डांट करके समझाने की कोशिश करते हैं। तो वहाँ पर जब डांट करके समझाने की कोशिश की जाती है तो हम थोड़ा सा अनईजी फील करते हैं। यही सब कुछ इस अमांडा पोएम में दिखाया गया है, इसी अमांडा पोएम में बताया गया है। तो चलिए इस पोएम के इस एक्सट्रैक्ट को हम रीड करते हैं और उसके बाद इसी पर बेस्ड कुछ इजी क्वेश्चन है जिनको हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे अमांडा है, उनसे, उनके मदर स्पेशली काफ़ी कुछ कह रहे हैं। Don't bite your nails Amanda, don't hunch your shoulders Amanda, stop slouching and sit up straight Amanda. अब अमांडा को बहुत कुछ कहा जा रहा है कि अमांडा नेल्स को बाइट मत कीजिए। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स, अ, कह लीजिए, काफ़ी सारे बच्चे कह लीजिए, उनकी आदत होती है नाखूनों को कुतरने की, तो अमांडा की भी होगी हैबिट, कभी-कभी हो जाता है। सो उसकी मदर कह रहे हैं don't bite your nails Amanda, don't hunch your shoulders, कि अपने शोल्डर्स है, कंधों को है, ऐसे हंच मतलब झुका के मत चलिए। चलते हैं ना हम ढीले ढाले से चलते हैं कई बार घर में। सो, यहाँ पे अमांडा की मदर कह रही है don't hunch your shoulders, stop slouching and sit up straight. कई बार हम झुक करके बैठ जाते हैं लेजी से, ओके। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि आप बेंड मत होइए, सीधे बैठिए, ऐसे भी बैठते हैं कोई। सो, बार बार स्कोल्ड किया जा रहा है, पॉइंट आउट किया जा रहा है अमांडा को, लेकिन अमांडा जो है वो एक अलग ही दुनिया में है। वो अमांडा क्योंकि उसको जब बहुत ज़्यादा डांटा जाता है तो वो अलग ही दुनिया में खो जाती है, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। होता ना कि जब बहुत ज़्यादा इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं तो हम सोचते हैं कि जाने दो ना, रोज़ की बात है ये, रोज़ का ड्रामा ये, ओके। तो ऐसे ही अमांडा के साथ हो रहा है। अमांडा वहीं पर किसी और ही थॉट में खो जाती है। There is a languid emerald sea where the sole inhabitant is me, a mermaid drifting blissfully. अब वो कहाँ खोई हुई है? बड़े प्यारी सी जगह पे खोई हुई है। वहाँ पर वो सोच रही है खुले बहुत बड़े ओशन के बारे में, समुद्र के बारे में, जहाँ पर हरे रंग का पानी ही पानी है। And where the sole inhabitant is me, जहाँ पर केवल एक ही इनहेबिटेंट है, वो है एक मरमेड। और वो मरमेड कौन है? वो मरमेड वो सोच रही है कि वो अमांडा खुद है, कि मैं मरमेड हूँ। मरमेड समझते हो ना, जल परी हूँ जो अकेली है, ब्लिसफुली होता है, शांति से वहाँ पे तैर रही है, वहाँ से रह रही है। यानी कि अमांडा इन चीज़ों से इतनी ज़्यादा तंग आ चुकी है कि she is looking for the calmness, she is looking for the peace, उसे शांति चाहिए। तो, अ, ऐसे इमेजिन करते हैं कि वो एक बड़े से समुद्र में अकेली जल परी है और वहाँ मज़े से तैर रही है। ओके, ड्रिफ्टेड मतलब प्यार से ऐसे साथ साथ बहना, बहाव के साथ बहना, ब्लिसफुली होता है हैप्पीली। ओके, तो वो अलग ही दुनिया में खो गई है। अगेन उसकी मदर उसको टोकती है, did you finish your homework Amanda? Homework हुआ आपका? ये लगभग सभी के पेरेंट्स बोलते हैं, हमारे लिए बोलते हैं। So she is again asking, did you finish your homework Amanda? क्या आपका होमवर्क हो चुका Amanda? Did you tidy your room Amanda? हमारा रूम आमतौर पे आप देखते होगे, आपका रूम या जहाँ पर हम सामान है वैसा वैसा छोड़ देते हैं। तो वहाँ पर अमांडा को भी बोला जा रहा है कि आपने अपने रूम को साफ किया। I thought I told you to clean your shoes Amanda. और मुझे लगता है मैंने आपको शूज़ साफ करने के लिए बोला था, सुबह स्कूल जाना है, साफ करके छोड़ दो, किया आपने? तो यहाँ पर बार बार अमांडा को टोका जा रहा है, पॉइंटिंग, अ, पॉइंट आउट किया जा रहा है, बट अमांडा है वो इन सबसे दूर जाना चाहती है, शी नीड पीस। ओके, तो ये हमारा एक्सट्रैक्ट था। अब इसी पर बेस्ड कुछ इजी क्वेश्चंस दिए गए, चलिए उनको सॉल्व करते हैं। Total 5 questions are given.
फर्स्ट जो हमें क्वेश्चन दिया गया, who is the poet talking about? Poet है किसके बारे में बात कर रहा है? The poet is talking about Amanda. Amanda के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया जा रहा है, बात किया जा रहा है। अमांडा इज ए गर्ल और उसके पेरेंट्स उसे पॉइंट आउट करें। सेकेंड है, who is the speaker in the stanzas first and third of the given extract? जो फर्स्ट और थर्ड एक्सट्रैक्ट है उसमें स्पीकर कौन है? अमांडा के मदर है, फर्स्ट और थर्ड में, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है third, whose thoughts are expressed in the stanza second and how are they different from the other two stanzas? In the second stanza Amanda's thoughts are expressed. जो ब्रैकेट में दिया गया ना वो किसके थॉट्स हैं? वो अमांडा के। अमांडा है वो खुद को एक मरमेड के तौर पे इमेजिन करिए। And here she yearns for freedom. यहाँ पे वो अपनी फ्रीडम, यानी कि दोनों जो स्टंजा है उसमें उसको फाइंड आउट किया जा रहा है, यहाँ पे वो अपनी फ्रीडम को फाइंड आउट कर रही है, फ्रीडम, ओके, क्योंकि अमांडा को लगता है कि उसकी जो फ्रीडम है उसको कर्टेल कर दिया गया है, उसको छीन लिया गया है। Clear. Now let's move to the fourth question. Fourth हमारा क्वेश्चन रहेगा, फोर्थ क्वेश्चन है, why does Amanda imagine herself to be a mermaid? Amanda है खुद को मरमेड इमेजिन करती है, ऐसा क्यों? Amanda imagines herself to be a mermaid so that she may drift in the silent sea and enjoy the loneliness and peace there. जो अमांडा अपने आप को मरमेड इसलिए इमेजिन करी है ताकि वो शांत सा जो समुद्र है वहाँ पर वो शांति से रह पाए और वहाँ पर जो लोनलीनेस है, वहाँ जो शांति है उसको एंजॉय कर पाए। शी यर्न्स फॉर फ्रीडम, वो फ्रीडम चाहती है। शी यर्न्स फॉर पीस, उसे पीस चाहिए। वो तंग आ चुकी है बार बार जो उसको फाइंड आउट किया जाता है। Now let's move to the fifth and the last question of this worksheet. Fifth question है, do you have similar thought sometime? क्या आपके माइंड में भी इसी टाइप के थॉट आते हैं जैसे कि अमांडा के माइंड में आ रहे हैं? When we are scolded constantly we too sometimes have these type of thoughts, कि जब हमें बार बार डांटा जाता है तो कई बार हमें भी ऐसा लगता है कि कहीं जैसे आपके साथ भी होगा कि आप टेंथ क्लास में होते हैं या नाइन्थ में होते हैं तो उसके बाद आप सोचते हो कि जल्दी से टेंथ हो जाए, अगर मौका मिलता है तो हॉस्टल में चले जाएँ, ऐसा कुछ लगता है, लगता है ना कई बार हमें ऐसा लगता है कि नहीं मेरे फ्रेंड के पेरेंट्स तो कभी नहीं कहते उसे। Okay, so when we are scolded constantly we too sometimes have these types of thoughts. हमारे माइंड में भी इसी टाइप के कुछ थॉट्स आते हैं। तो ये थी हमारी आज की easy interesting worksheet. I hope सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना है और शेयर करना है। Thank you, bye bye, have a nice day.